सौ का दो, सौ का दो, सौ का दो। अरे भैया जैकेट लेके जाओ, सौ का दो, सौ का दो, गर्मा गर्म जलेबी। आओ भैया जलेबी खा लो, जलेबी। हाँ भाई कितने का दिया जैकेट? अरे सर सौ रुपए का। हाँ बताओ बच्चों, सौ रुपए का जैकेट बढ़िया है ना, मतलब मस्त है, जबरदस्त है, बढ़िया है ना। अरे क्या है ना कि पास में इधर market लगा हुआ था, बाजार लगा हुआ था, तो मैं तो रास्ते से जा रहा था, है ना, और भेलपूरी खा रहा था, फिर मुझे बीच में market मिली तो मैं क्या करूं। अब वो बोल ही रहा था कि भैया सौ का दो, सौ का दो, सौ का जैकेट ले लो, सौ का जैकेट। तो भैया सौ रुपए का एकदम मस्त जैकेट लिया मैंने यहाँ पे, मजा नहीं लाइफ आ गया। तो एक काम करता हूँ, जैकेट को रख देता हूं और आप लोगों का स्वागत करना चाहिए कहां पे यार, आपके अपने अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी कि पीडब्ल्यू पे। भाई देखो याद आया वो डायलॉग, याद है जो मैं हर बार कहा करता था आपसे कि बाबू मोशाय पढ़ाई लंबी नहीं मजेदार होनी चाहिए। और देखो लास्ट टाइम क्या था कि थोड़ी थोड़ी पढ़ाई कुछ कुछ लंबी हो गई थी, तो बाबू मोशाय इस बार देखो इस डायलॉग पे बिल्कुल स्टिक करने वाले हैं। और आज क्या करेंगे हम लोग, आज बात करेंगे भैया बाजार की, आम के अचार की, बोले तो मार्केट्स की, राइट। सो बच्चों फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कौन हूं, मेरा नाम क्या है। जो बच्चे मेरे से पहले थोड़े से पढ़े हैं, हमारे जुनून जुनून वाले बच्चे, वो मुझे जानते होंगे, और जो बच्चे नहीं जानते उनका नाम बता दूं भैया, हमारा नाम है कुणाल, ठीक है। तो हमारे साथ आप पढ़ के हो जाओगे कमाल, और खासकर आपका जो प्लेटफॉर्म जिसका नाम है पीडब्ल्यू, वो है सुपर धमाल, ठीक है। चलो तो बच्चा वाड़ी आज अपन क्या करने वाले हैं। <clears throat> ओहो, तो ये झंडा बताना बहुत जरूरी है भाई, क्योंकि अगर पता नहीं चलेगा तो आपको कैसे समझ में आएगा कि हम क्या करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे आपके एक जबरदस्त chapter that is markets around us की, लेकिन इस चैप्टर को हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे, यानी कि लेक्चर नंबर वन, इसको मैं लेक्चर नहीं कहता, वो तो लिख के ले आया हूं, मतलब कि बातचीत नंबर वन, डिस्कशन नंबर वन, और दूसरा हम बात करेंगे यानी कि पार्ट टू में इस चैप्टर के, that is markets around us. तो क्या बोलती पब्लिक, दरवाजा खोल दिया जाए तो खुल जा सिम सिम, भैया सिम सिम खुलेगा तभी तो पता चलेगा कि हम लोग क्या क्या करेंगे आज के हमारे मजेदार डिस्कशन में, ठीक है। चलो तो हम लोग करेंगे वीकली मार्केट्स की बात, यानी कि वही बाजार जो लगती है हर बार बृहस्पतिवार और बुधवार, यानी कि हफ्ते में एक दिन आपको मिलेगा। आलू है, टमाटर है, प्याज है, साथ ही साथ बहुत सारी चीजें कहां पे, सिर्फ और सिर्फ आपके अपने बाजार यानी वीकली मार्केट्स के अंदर, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं, हम लोग बात करेंगे अपने अरे आस पड़ोस के अंकल की दुकानों की, वही अंकल जो सुबह सुबह आपको एक, एक रात पुरानी ब्रेड बेचते हैं, ठीक है, यानी will talk about shops in the neighbourhood. और हम बात करेंगे यहाँ पे story of Sameer, Sujata and Kavita की। तो समीर भैया की बहुत दुख भरी कहानी है, बेचारा समीर ओहो, क्या हुआ उसके साथ ये आपको पता चलेगा लेकिन इस वीडियो के अंदर। और फिर हम लोग बात करेंगे शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस यानी मॉल्स की, हम्म, नाम तो सुना ही होगा, है ना। चलिए तो आगे बात करते हैं, let's get started with the weekly markets. ओहो क्या बात है, देखिए नाम में ही इसमें वीक लिखा हुआ है। तो एक काम करते हैं, मेरा पेन अस्त्र का है, वो जैसे ब्रह्मास्त्र में उसके पास अस्त्र था वैसे मेरे पास मेरा पेन अस्त्र है, ठीक है। तो इस पे इसको लाइटली मत समझना भैया, बहुत खतरनाक चीज है ये। एक बार जो चल जाता है ना तो ना सारा लिख देता है बोर्ड पे कि मतलब बच्चे हैरान हो जाते हैं कि कहाँ लिखे, कॉपी में कि घर की दीवारों पे, ठीक है। <laughs> चलिए बात करते हैं फटाफट से। नाउ वीकली market के नाम में ही देखो वीक छुपा हुआ है। कहने का मतलब यह है कि भैया वीक के किसी एक पर्टिकुलर दिन पे जो बाजार लगती है वो कहलाती है वीकली market. जैसे मैं जहां पे रहता हूं, मेरे घर के पास में हर थर्सडे को market लगती है। हालांकि वो बात अलग है कि उस market में जाने को मेरे पास टाइम नहीं मिलता, लेकिन market बड़ी मजेदार है। वहां पे बहुत सारे वेजिटेबल्स मिलते हैं, फ्रूट्स मिलते हैं, लोग आते हैं, वो अपने कप, मतलब वो कपड़े भी बेचते हैं, अपने कपड़े नहीं बट वो कपड़े बेचते हैं, ठीक है। बहुत सारे डेकोरेटिव आइटम्स बेचते हैं, बहुत सारे हाउस होल्ड के आइटम्स बिकते हैं, यानी क्रॉकरी वगैरह, किचन के सामान वगैरह, है ना। तो ऐसी बहुत सारी चीजें उस वीकली मार्केट्स में बिकती हैं। और खाने पीने की चीजें मिलती हैं, जैसे गरम गरम जलेबी यार, और गरम गरम जलेबी किसको पसंद नहीं है? अरे पसंद है ना, बताओ भाई कमेंट सेक्शन में पसंद है कि नहीं पसंद है। गर्मा गर्म जलेबी ले लो, है ना, एकदम गर्मा गर्म समोसे, सारी सारी चीजें मिलती है उस वीकली market के अंदर, है ना। अब जैसे वेजिटेबल मार्केट्स हो गई, तो बच्चे ये जो मार्केट्स है बहुत सिंपल है बच्चों, जो हमारे ट्रेडर्स हैं यहाँ पे, जो हमारे व्यापारी हैं, ये दोपहर के टाइम में आकर के भाई market लगाते हैं, पूरे दिन सामान बेचते हैं और शाम को जो है चले जाते हैं। अब अगले दिन हो सकता है ये कहीं और जाके अपनी मार्केट्स लगाएं, तो ऐसी मार्केट्स को हम क्या कहते हैं बच्चे, ऐसी मार्केट्स को हम कहते हैं weekly markets. Okay, now in weekly markets में एक चीज बड़ी बेनिफिशियल है, वो ये है कि यहां पे सामान सस्ता मिलता है। हाँ जी सही सुना आपने, यहां पे मिलता है सबसे बढ़िया सस्ता और टिकाऊ सामान। उसका कुछ रीजन है बाबू मोशाय, कैसा रीजन है चलो मैं आपको बताता हूं। देखिए बहुत सिंपल है। अब मान के चलो आपकी एक परमानेंट दुकान है, ठीक है, परमानेंट मतलब उसको आप रोज चेंज नहीं कर रहे हो, तो उस परमानेंट दुकान का एक रेंट आपको पे करना पड़ेगा, यानी उस शॉप को खरीद, या तो खरीद लो या तो उसका रेंट पे करो। फिर उसमें काम करने के लिए आपको लेबर रखना पड़ेगा, लोग रखने पड़ेंगे, उनको भी आपको सैलरी देनी पड़ेगी। फिर उस दुकान का मेंटेनेंस करना पड़ेगा, उसमें भी आपके पैसे खर्च होंगे। तो इन सारे खर्चों को आप कहां से निकालोगे? सामान को थोड़ा सा महंगा बेच के, है कि नहीं? बट वीकली market में ऐसा कोई टेंशन नहीं है। वीकली market में हमारे अंकल आएंगे अपना ठेला लेके, आ भैया गरम समोसे, ठीक है, मस्त अंकल ठेला सेटअप करेंगे, उधर समोसे बनाएंगे, इधर समोसे निकालेंगे और आपको देंगे, आप खाएंगे और मस्त अपने घर जाएंगे। और शाम को अंकल भी अपना वाइंड अप करके अपना ठेला लेकर के चले जाएंगे। फिर किसी और दिन मतलब किसी और एरिया में जाकर के वहां की वीकली market में अपने ठेला लगा लेंगे। तो उनका जो है ना वो कोई परमानेंट कॉस्ट नहीं है वहां पे, राइट।
उनको कोई लेबर हायर नहीं करना पड़ रहा, उनको दुकान का कोई मेंटेनेंस नहीं देना पड़ रहा, उनको दुकान का कोई रेंट नहीं देना पड़ रहा, तो ये सारी चीजें बच जाती हैं। तो कंपैरेटिवली अगर मैं किसी बहुत बड़े अच्छे शोरूम टाइप के स्वीट्स की दुकान में जाऊँ और समोसा खरीदूं जाके, तो मुझे शायद पंद्रह या बीस रुपए का एक समोसा मिलेगा। बट वही अगर ये वीकली market में किसी उन अंकल से मैं समोसा खरीदूं तो मुझे पांच या सात रुपए का या फिर आठ रुपए का ही समोसा मिलेगा, ठीक है, है ना। और बहुत बड़े शहरों में आप जाओगे तो शायद दस रुपए का मिलेगा, बट आपको डिफरेंस देखने को मिलता है, है ना, कि वीकली market में कंपैरेटिवली सामान सस्ता है और नॉर्मल market के अंदर जो परमानेंट market है, परमानेंट दुकानें हैं, वहां पे सामान आपका महंगा है। उसका रीजन यही है कि उन दुकानदारों को रेंट देना पड़ता है, कॉस्ट देना पड़ता है, लेबर कॉस्ट होता है। ये सारी की सारी चीजें वो लोग कहां से रिकवर करेंगे? बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, सामान का जो प्रोडक्ट का जो दाम है, जो प्राइस है, उसको बढ़ा करके, राइट। तो एक क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है कि why the weekly markets are cheaper, क्यों होती है आपकी वीकली मार्केट्स या वीकली बाजार सस्ते? रोज खुलेगा सिर्फ और सिर्फ भैया यहीं पे, सनसनी देखने की जरूरत नहीं है उसके लिए, ठीक है। चलो अगर मैं बात करूं, देखो भाई मैंने आपको क्या बताया कि इनकी कोई परमानेंट दुकान नहीं है, कोई परमानेंट शॉप्स नहीं, कोई परमानेंट बिल्डिंग नहीं है, देयरफॉर इनको रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारे एक्सपेंसेस देने नहीं पड़ते। फिर अगर मैं बात करूं, इनको सैलरी नहीं देनी पड़ती अपने लेबर को बाबू मोशाय, इनके पास कोई वर्कर शर्कर नहीं है, सारा काम ये खुद ही कर लेते हैं, तो उनको कोई वेजेस वगैरह पे नहीं करने पड़ते। फिर अगर मैं बात करूं बच्चों, they have good number of sellers, ठीक है, बहुत सारे सेलर्स जो हैं बच्चे एक ही तरीके का सामान बेच रहे होते हैं, तो ऑब्वियसली बात है कोई एक इंसान महंगा नहीं बेच सकता, ठीक है, तो हर एक को जो है ना कम दाम पे, कॉम्पिटेटिव प्राइस पे सामान बेचना पड़ेगा, तो that's why the सामान और the price of the goods is always cheaper, ठीक है। एक बड़ा अच्छा सा एग्जांपल आप देख सकते हो वीकली मार्केट्स का कि यहाँ पे अभी ट्रेन आएगी, ट्रेन जैसे आएगी तो ये लोग बैठे रहेंगे, क्या करेंगे, मस्त है ना। यहाँ पे देखो ट्रेन जा रही है और यहाँ पे लोग सामान भी बेच रहे हैं आराम से वीकली मार्केट्स के अंदर। तो इस तरीके की बच्चे मार्केट्स आपको बहुत यूजुअली अपने घर के आसपास देखी जाती है, है ना। चलिए और मैं आगे आपसे बात करूं अगर, तो बात करते हैं हमारे समीर भैया की। Let's talk about our बबुआ समीर, ठीक है। तो समीर क्या दिक्कत है तुमको? देखिए समीर एक छोटा सा ट्रेडर है एक वीकली market के अंदर। ये कपड़े खरीदता है एक बड़े ट्रेडर से, है ना, एक बड़े ट्रेडर से, एक बड़े दुकानदार से कपड़े खरीदता है शहर से, और उसको छह अलग-अलग मार्केट्स में एक वीक के अंदर बेच देता है। यानी वीक में छह दिन या छह अलग-अलग जगहों पे जाता है और वहां जाके उन कपड़ों को सेल कर देता है। ये कपड़े कहां से खरीद के लाता है? एक बड़े व्यापारी से, एक बड़े दुकानदार से जो कि शहर में बिजनेस कर रहा है, वहां से कपड़े लेके आता है, छह अलग-अलग जगह पे जाके एक वीक के अंदर बेच देता है, ठीक है। नाउ He hires a mini van for this. इसने एक मिनी वैन हायर कर रखी है। इसके कस्टमर मोस्टली बच्चे विलेजेस से है, गाँव से है, that are near the market areas. Festival time पे जैसे दिवाली हो गया, पोंगल हो गया, इसका बिजनेस जो है काफी धमाकेदार होता है, बिकॉज इंडिया में टेंडेंसी है कि हम लोग फेस्टिवल्स को बड़ा अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, नए कपड़े पहनते हैं। तो भाई हमारे समीर भैया का भी जो बिजनेस है वो फेस्टिवल्स के टाइम पे काफी बढ़िया चल जाता है और बाकी टाइम पे थोड़ा नॉमिनल रहता है, राइट। तो इस तरीके से हमारे समीर भैया भी वीकली market का एक पार्ट है, राइट बच्चों। चलिए अब हमारे पास सेकंड नंबर ऑफ दुकानें आती हैं, that is the shops in the neighbourhood. Neighbourhood यानी हमारे आस पड़ोस में आने वाली दुकानें, राइट। अब आप देखोगे कि आपके आस पड़ोस में अंकल जो है ना बहुत सारा सामान बेचते हैं, जनरल स्टोर्स होते हैं। आपकी मम्मी कहती है ना, आपकी मम्मी आपको एक सीक्रेट मिशन पे भेजती होंगी। कौन सा सीक्रेट मिशन? कि बेटा गेस्ट आए हैं, मेहमान आए हुए, जा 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 चिंटू जा, जल्दी से जाकर बिस्किट ले आइयो, ठीक है, बिस्किट ले आना, एक कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ले आना और जूस ले आना, बस नमकीन ले आना, और देखना सबसे छुपा करके लेके आना। So that is like a secret mission for you. भैया ऐसा लग रहा है कि बॉर्डर पार जा रहे हो दुश्मनों को मारने, ठीक है, और तुम एकदम चुपचाप से ऐसा पैकेट में, अंकल पैकेट में दे दो, मम्मी ने सामान मंगाया है, कोल्ड ड्रिंक दे देना अंकल, बिस्किट दे देना, नमकीन दे देना और जूस का पैकेट दे देना, जूस का मतलब बॉटल दे देना, और सारा सामान लेकर के टिंग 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 ऐसे जेम्स बॉन्ड की तरह तुम चल रहे हो, जा रहे हो छुपाते हुए, और ये नजरों से बचते हुए आपके गेस्ट की क्या बात, सीधा एंट्री किचन के अंदर, और मम्मी ने तालियों के साथ स्वागत किया तुम्हारा, वाओ मिशन अकम्प्लिश्ड। कुछ बच्चे हालाँकि मिशन अकम्प्लिश नहीं कर पाते क्योंकि इनकी नजर जो है ज्यादातर इस बात पे टिकी होती है कि कब हमारे गेस्ट जाएँ और कब ये जितना सामान बचा है ये सारा हम खा जाएँ, राइट। तो बच्चे बहुत सिंपल सी बात है, अगर आप भी ऐसी सिचुएशन से गुजरे हैं तो जरूर से बताइएगा, राइट। चलो तो अगर हम बात करें बच्चे जो मिल्क है, डेयरी है, ग्रोसरीज है, हम लोग कई बार ऐसे डिपार्टमेंटल स्टोर से खरीदते हैं, तो ये आपकी फिक्स दुकानें हैं, परमानेंट दुकानें हैं, ठीक है। तो शॉप्स जो कि परमानेंट हैं और अपने घर के पास हैं, they are the neighbourhood shops. हम यहाँ पे बच्चों कई बार आपस में लोगों को जानते हैं, बायर्स एंड सेलर्स एक दूसरे को जानते हैं, ठीक है। एंड कई बार ऐसा भी होता है कि उधार पे भी सामान लेकर के आ जाते हैं, क्रेडिट पे भी लेकर के आ जाते हैं। कुछ ऐसे भी लोग हैं बच्चे जो रोड साइड पे अपना सामान बेचते हैं but on a permanent basis, ठीक है। तो नेबरहुड में हमारी बहुत सारे टाइप की दुकानें मिलती हैं, ठीक है। तो कई बार ऐसा होता है ना, हम लोग बोल के आते हैं कि अंकल वो मम्मी ने बोला है कि पैसा ना खाते में लिख लो, तो अंकल जो है खाते में लिख लेते हैं और फिर महीने के एंड में आप लोग जाके उनको पे कर देते हैं। सो इस तरीके का बच्चे कॉमन बॉन्डिंग, एक कॉमन रिलेशनशिप आपके नेबरहुड की दुकानों के साथ मेंटेन रहता है या फिर चलता रहता है, है कि नहीं। चलिए अब अगर हम लोग बात करें, इसमें एक बड़ी अच्छी कहानी मैं आपको सुनाने वाला हूं, बड़ी मजेदार कहानी, ठीक है। कहानी है दो फ्रेंड सुजाता एंड कविता के बारे में, ठीक है। तो आज मैं तुमको एक कहानी सुनाऊँगा, बहुत मजा आएगा, सुनेंगे जरूर, ठीक है। ले कहानी सुनने वाले हो तो भैया दे लो पॉपकॉर्न वॉपकॉर्न खा लो, थोड़ा बढ़िया बढ़िया लग जाएगा आपका, ठीक है। तो let's talk about Sujata and Kavita, कि सुजाता ने कविता से क्या कहा, चलो फटाफट से जानते हैं इसको एपिसोड के अंदर। तो देखिए सुजाता और कविता जो है आपके एनसीईआरटी की कहानी है तो जरूर से पढ़िएगा इसको। तो सुजाता और कविता जो है इनको भेजा गया, भैया जा करके पास वाले अंकल की दुकान से सामान लेके आ जाओ, ठीक। अब क्या है कि ये नॉर्मली एक शॉप है जिसको ये लोग, जिसमें ये लोग नॉर्मली जाते थे, आप देख सकते हो सामान लेने गए हैं। तो आज यहाँ इस शॉप में काफी भीड़ हो रखी है, काफी ज्यादा भीड़ है। शॉप का जो मैनेजर है, मैनेजर है बच्चे, या शॉप का जो ओनर है, वो दो लोगों की मदद से शॉप को मैनेज कर रहा है, तो आज क्राउड ज्यादा है इसके पास। सो, जब ये शॉप में घुसते हैं तो सुजाता ने एक लिस्ट ली हुई थी और सुजाता जो थी लिस्ट बताती गई। आप भी जाते हो ना बच्चे दुकानदार के पास, तो वो दुकानदार बैठा होता है ऐसे पेन लगा के, है कैसे बैठता है, ऐसे पेन लगा के बैठ जाता है ना, ऐसे खतरनाक। हाँ भाई छोटू बोल, हाँ भाई गुल्लू लिखियो, सौ ग्राम धनिया, सौ ग्राम जीरा पाउडर, सौ ग्राम मिर्चा, सौ ग्राम, हाँ भाई कितना चावल, कितना किलो, दो किलो, कौन सा वाला, बासमती, हाँ भाई दो किलो, दो किलो गुल्लू, दो किलो बासमती चावल, अच्छा एक किलो अरहर की दाल, एक किलो मसूर की दाल, दो लीटर तेल, कौन सा भैया, बहन जी कौन सा तेल, फॉर्च्यून का, हाँ भाई फॉर्च्यून लिख दे भाई, चल। तो इस तरीके से करके जो दुकानदार होता है ना वो क्या करता है भैया, लिस्ट एकदम प्रॉपर नोट करता रहता है और सामान मंगाता रहता है, राइट। सो सुजाता ने भी ऐसी एक लिस्ट पकड़ाई, बोला कि ये सामान मंगाया गया है। एंड उसके बाद बहुत सिंपल सी बात है, इसने जो भी हेल्पर्स वगैरह थे उनसे बोला कि सामान जो है वे करके नाप तोल के एकदम यहाँ पे पैकेट्स में पैक करते जाओ। अब इस बीच में जो कविता है वो आसपास जो है दुकान में आप देख सकते हो कि यहाँ पे घूम रही है। अब उसने देखा कि ऊपर टॉप शेल्फ पे यहाँ पे बहुत सारे डिटर्जेंट यानी कपड़े धोने वाले साबुन के बहुत सारे ब्रांड्स लगे हुए हैं। किसी में टूथपेस्ट है, किसी में टालकम पाउडर है, किसी में शैम्पू है, किसी में हेयर ऑयल है। तो ऐसे करके बहुत सारे प्रोडक्ट्स बच्चे यहाँ पे लगे हुए हैं, बड़े अट्रैक्टिव लग रहे हैं ना। अगर वेल ऑर्गेनाइज आप शॉप देखो तो आपको बड़ी अट्रैक्टिव लगती है, बड़ी बढ़िया लगती है। और यही यहाँ पे हमारी जो कविता जी थी वो देख करके बड़ी बड़ी खुश हो रही थी, ठीक है। तो करीब बीस मिनट लग गए सारा सामान पैक होने के लिए। फिर सुजाता ने अपनी नोटबुक दिखाई, नोटबुक मैच करें कि सामान सही है कि नहीं है, ठीक है। और टोटल अमाउंट आया तीन हजार रुपए का। फिर इसने कहा सुजाता ने कि अंकल एक काम करो, इसको खाते में लिख लो, नेक्स्ट मंथ जो फैमिली वाले आएँगे, मतलब घर वाले आकर के आपको पेमेंट कर देंगे। तो इस तरीके से क्रेडिट पे ऊपर तीन हजार रुपए का सामान लेकर के सुजाता जो थी बाहर आ गई, ठीक है। तो ये इनका नेबरहुड शॉप है, पास पड़ोस का दुकान है, ठीक है। अब इस सारे खेल में आपके लिए एक सवाल है, ठीक है। चलो पहले सुजाता कविता की स्टोरी पे आते हैं। तो भाई कैसी लगी पहले तो मुझे बता दो, सुजाता कविता की स्टोरी मजेदार लगी? देखो क्या था कि ये लोग गए अपने नेबरहुड की दुकान में, एक पास की दुकान में, वहाँ पे सुजाता ने बहुत सारा सामान खरीदा जिसका अमाउंट हुआ तीन हजार रुपए। कविता ने इसके इस टाइम पे आसपास देखा, उसको बहुत सारी चीजें देखी, उसको बड़ा मजा आया देखे, सब कुछ कलरफुल कलरफुल अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है बच्चे, बहुत सिंपल सी बात है, सुजाता कहती है कि तीन हजार रुपए का सामान हुआ है भाई, इसको आप रख लीजिए, खाते में लिख लीजिए, क्रेडिट पे यानी उधार पे सामान लेकर के वो आ जाती है। उसकी फैमिली जो है नेक्स्ट मंथ के पहली वीक में आके पैसे दे देगी। ये पूरा सिस्टम था, ठीक है।
अच्छा, अब अगर मैं बात करूं बच्चों कि <clears throat> ये थी हमारी सुजाता और कविता की स्टोरी। तो अभी तक हमने क्या सीखा, क्या क्या पढ़ा? हमने बात की किसकी बच्चों? हमने बात की हमारे वीकली मार्केट्स की। वीकली मार्केट्स मतलब ऐसी बाजारें जो हफ्ते में एक बार लगती हैं और अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग दिन पे लगती हैं। वहां पे बहुत सारा सामान बिकता है, ठीक है, वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, कपड़े हैं, स्वीट्स हैं, बहुत सारी चीजें मिलती हैं। तो एक हमने ट्रेडर देखा समीर भाई करके, समीर भाई कपड़े बेचते थे, है ना, अलग-अलग मार्केट्स में जाके छह दिन जो है अलग-अलग जगहों पे जाके वो कपड़े सेल करता है। वो कहाँ से लेके आता है? किसी बड़े ट्रेडर से जो कि शहर में बैठा है। तो इस तरीके से जब दीपावली वगैरह होता है उसका बिजनेस अच्छा चलता है। फिर we talked about the neighbourhood shops, जो हमारे घर के आसपास दुकानें एग्जिस्ट करती है, है ना, जिनसे हम लोग जान पहचान रखते हैं, कई कबार उधार पे सामान ले आते हैं। फिर हमने सुजाता और कविता की स्टोरी को देखा। फिर हमने ये भी देखा कि वीकली मार्केट्स चीपर क्यों होती हैं, सस्ती क्यों होती है, क्योंकि वहां पे उनको कोई रेंट नहीं देना पड़ता, कोई लेबर का सैलरी नहीं होता, कोई परमानेंट वहां पे कोई खर्चा नहीं होता उनका। दैट इज वाई जो हमारी वीकली market से कंपैरेटिवली वो सस्ती होती है, राइट। चलिए अब इस सारे कॉन्सेप्ट को टेस्ट करता हुआ जरूरी है कि आपसे एक सवाल पूछा जाए, आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए। तो ये क्वेश्चन आता हुआ आपके पास। चलो, तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल है यार कि why goods sold in the permanent shops are costlier than those sold in the weekly markets or by the roadside hawkers। ठीक है, सिंपल है। कहने का मतलब है जो परमानेंट दुकानों में सामान बिकता है वो वीकली market के कंपैरिजन में या जो रोड साइड पे लोग सामान बेचते हैं उसके कंपैरिजन में महंगा क्यों होता है? चार ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन नंबर वन है कि परमानेंट दुकानें यानी परमानेंट शॉप्स को रेंट देना पड़ता है और बाकी और सारे कॉस्ट होते हैं, जैसे मेंटेनेंस कॉस्ट वगैरह जो उनको पे करने पड़ते हैं। कोई भी परमानेंट, अ, या और लेबर कॉस्ट हमारे हॉकर्स या वीकली मार्केट्स पे एप्लीकेबल नहीं होता, इसलिए वो कंपैरेटिवली सस्ते होते हैं। ठीक है, तो बहुत सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे बताना है कि क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर, कि why goods sold in permanent shops are costlier. ठीक है, ध्यान से समझिए क्वेश्चन को कि वो शॉप्स इसलिए कॉस्टली हैं क्योंकि उनको रेंट देना है, बाकी सारे कॉस्ट देना है। ठीक है, costlier than the road side hawkers. दूसरा पॉइंट दिया गया है कि कोई परमानेंट रेंट नहीं देना होता वीकली मार्केट्स वालों को, ये बात बिल्कुल सही है। दोनों ही ऑप्शंस करेक्ट है या फिर नन ऑफ दीज। ठीक है, चलो आपको ये बताना है, तो आपको यहाँ पे बताना है with respect to the permanent shops costly क्यों है, बस आपको ये बताना है। तो बताओ फटाफट से, आपको मैं टाइम दूंगा थर्टी सेकंड्स का। थर्टी सेकंड्स में बताइए बच्चों कि परमानेंट दुकानों में सामान कंपैरेटिवली महंगा क्यों होता है। फटाफट से बताओ, जल्दी से बताओ, फटाफट से बच्चों, come on, I am waiting for this. Okay, thirty seconds का टाइम बहुत है यार, थर्टी सेकंड्स का टाइमर। टिक टिक वन, टिक टिक फाइव, टिक टिक टेन, टिक टिक फिफ्टीन, टिक टिक ट्वेंटी, टिक टिक ट्वेंटी सेवन, टिक टिक ट्वेंटी नाइन। ओहो, एक सेकंड बचा है सिर्फ तुम्हारे पास, मात्र एक सेकंड। टिक टिक twenty nine, one by four, Tick tick 29 and half, tick tick 29 three by four and tick tick 30 seconds time up. क्या लगता है? बहुत सारे बच्चों ने हमें बहुत सारे क्वेश्चंस दिए। देखो सेकंड ऑप्शन मैंने तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए दिया था। अगर सवाल ये होता कि why the product sold in the weekly market is cheaper, तो आप सेकंड ऑप्शन के साथ जाते हैं। लेकिन सवाल ये पूछ रहा है कि product sold in sold in permanent shops costly क्यों है? तो कॉस्टली इसलिए है क्योंकि परमानेंट शॉप्स को रेंट देना पड़ता है और बाकी कॉस्ट को मैनेज करना पड़ता है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया था, बहुत सारे बच्चों ने मेरे को बोथ एन बी भी दिया होगा कमेंट में, बट आपको आंसर देना है with respect to costly part, not with respect to the cheaper part. तो कॉस्टली पार्ट के हिसाब से ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। तो जिन बच्चों ने दिया है मुझे option number A as the answer, तो आपका आंसर ए है। बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही धमाकेदार है, तो आपके लिए तालियां। और बाकी जितने बच्चे जिनका आंसर थोड़ा गड़बड़ हो गया है उनको भी टेंशन नहीं लेने का भाई, बिल्कुल नहीं लेने का, सब बढ़िया है, कोई टेंशन नहीं। अभी और एक क्वेश्चन पूछूंगा आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे में, ठीक है, उसका आंसर आप सब कमेंट सेक्शन पे दे सकते हो, ठीक है बच्चा वाड़ी। चलिए आगे बात करते हैं। चलो अब बात होती है भैया हमारे शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस की। Let's talk about the shopping complexes, ठीक है, कि हमारे शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस क्या होते हैं, मॉल्स क्या होते हैं। तो देखो भाई, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में आप गए होंगे कई बार, मॉल्स के अंदर बड़े बड़े मॉल्स होते हैं, सुंदर सुंदर मॉल्स होते हैं, उसके अंदर फूड कोर्ट भी बना होता है, आपकी खेलने के लिए प्ले एरिया भी बना होता है, गेम जोन भी बना होता है, और मूवी देखने के लिए मल्टीप्लेक्स होता है। आप मूवी देखते हो, ये क्या बात है, मूवी देखेंगे, पॉपकॉर्न खाएंगे, फिर उधर से मम्मी का फ्लाइंग स्लैप आता है, पॉपकॉर्न खाएगा है नलायक, है कि नहीं। फिर तुम बैठ जाते धीरे धीरे, फिर पापा से कहते हो, पता चला मम्मी तो डांट देगी, पापा पॉपकॉर्न खाने, पापा खाने, पापा को भी पॉपकॉर्न है, लेकिन दिक्कत यह है कि मम्मी का ट्रेलर देख के पापा भी थोड़ा सा डर गए यहाँ पे, गलती से अगर पॉपकॉर्न का नाम ले लिया तो कहीं ये एक्शन का रिएक्शन ना हो जाए, है कि नहीं। तो ये एक बहुत बड़ा टास्क है अपने आप में, है कि नहीं। तो इस तरीके से पापा भी आपके बेचारे सपोर्ट नहीं कर पा रहे खुल करके इस ट्रेलर को देखने के बाद, उनको नहीं चाहिए पूरी मूवी, ठीक है। तो पॉइंट इज कि यहाँ पे हम लोग एक अंसल मॉल की बात करते हैं, ठीक है। तो ये लोग क्या है कि अभी सुजाता कविता वापस से यहाँ मॉल वगैरह जाएंगे, let's try to see what they do, ठीक है। तो ये जो हमारा अंसल मॉल है बच्चे, it's a five floor complex, पांच फ्लोर का ये मॉल बना हुआ है। कविता एंड सुजाता यहाँ पे मस्त एकदम लिफ्ट से ऊपर जाते हैं, है ना। इनको लगता है कि यार लिफ्ट पे ग्लास लगा हुआ, आपने भी देखा होगा ना, ग्लास लिफ्ट होता है जिससे बाहर सब कुछ दिखता है, तो दैट्स अ ग्लास लिफ्ट और वहां से सब कुछ दिख रहा होता है। तो बड़ा मजा आ रहा है उनको देखते हुए। आइसक्रीम बिक रही है, बर्गर, पिज्जाज, फूड शॉप्स हैं, बहुत सारे मजेदार शॉप्स हैं जिसमें होम अप्लायंसेस मिल रहे हैं, लेदर प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, बुक्स मिल रही हैं, है ना। फिर घूमते घूमते बच्चे ये लोग थर्ड फ्लोर पे एक शॉप में एंटर करते हैं जहाँ पे बहुत सारे ब्रांडेड क्लोथ्स मिल रहे थे, है ना। ब्रांडेड क्लोथ्स कंपैरेटिवली कॉस्टली होते हैं। सिक्योरिटी गार्ड, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है, उनको ऐसे देखता है कि पहले चाह रहा था, जैसे कि चाह रहा है कि उनको स्टॉप कर दे कि यार नहीं आप क्या करोगे दुकान के अंदर जाके, आप मत जाओ, ठीक है, बट उसने कुछ कहा नहीं, right. So they looked at some dresses, then they looked at the price tag. कोई भी ऐसा नहीं था जो कि तीन हजार रुपए से कम का हो, यानी आप मान के चलिए कि पांच गुना ज्यादा महंगा था from the weekly market price. तो सुजाता ने धीरे से कविता को बोला कि चलो मैं तुमको एक और शॉप पे लेके चलती हूँ जहां पे अच्छा क्वालिटी का रेडीमेड क्लोथ्स मिलते हैं एट अ रीजनेबल प्राइसेस। तो ये दोनों गए थे सुजाता और कविता कहाँ पे, मॉल्स में देखने के लिए, शॉपिंग करने के लिए एटलीस्ट, है ना। तो जब ये शोरूम में एंटर किए, एक, एक रेडीमेड गारमेंट का शोरूम था, ब्रांडेड क्लोथ्स का शोरूम था, तो वहां पे मिनिमम जो कपड़ा था वो तीन हजार रुपए का था। अब इन्होंने सोचा कि यार ये तो वीकली मार्केट्स का फाइव टाइम्स ज्यादा है, मतलब वहां पांच छह सौ रुपए में आराम से सामान मिल जाता है, ये तीन हजार रुपए का एक कपड़ा, इतने में तो पांच आ जाएगा भाई, ठीक है। तो फिर उसके बाद जो है इन्होंने आपस में कंसल्ट किया और डिसाइड किया चलो एक और दुकान पे चलते हैं जहाँ कंपैरेटिवली रीजनेबल सस्ते अच्छे कपड़े मिलते हैं, ठीक है। तो ये फाइनली म्यूचुअली यहाँ पे डिसाइड हुआ, राइट। तो आप ये देख सकते हो बच्चे, जो शॉपिंग मॉल्स होते हैं, जो आपके कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, कहीं ना कहीं so they are those markets जो कि आपके जनरली अर्बन एरियाज में देखने को मिलेंगे, ठीक है। शहरों के अंदर, खासकर बड़े शहरों के अंदर आपको ज्यादा मिलेंगे शॉपिंग मॉल्स और कॉम्प्लेक्सेस देखने को। यहाँ पे बड़े-बड़े ब्रांड्स होते हैं, तो यहाँ पे बच्चे जनरली आपको लग्जरी ब्रांड्स मिलते हैं। तो जिन लोगों को ज्यादा ब्रांडेड कपड़े पहनने का शौक है, ज्यादा बेटर क्वालिटी लग्जरी प्रोडक्ट्स चाहिए, उनके लिए मार्केट्स काफी अच्छी हैं, ठीक है। मल्टी स्टोरी, एयर कंडीशन, सुंदर सुंदर मॉल्स हैं। तो यहाँ पे आपको ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड दोनों तरीके के प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं, बट कंपैरेटिवली महंगे होते हैं। उसका रीजन है क्यों महंगे होते हैं, I tell you the reason. देखिए, मॉल के अंदर दुकान लेने का जो रेंट है बच्चे, वही अपने आप में इतना महंगा है, इतने लाख्स में वो लोग रेंट पे कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से तो कॉस्ट रिकवर करेंगे ना। So the kind of products you get in malls are always costlier, right, हमेशा महंगे होते हैं यार बच्चों को। Now big companies they sell their products, बड़े-बड़े ब्रांड्स जो हैं बच्चे अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं इन शॉप्स के थ्रू, इन बिग मार्केट्स, है ना। एंड एट टाइम्स अगर बात करें कि इनके खुद के शोरूम्स होते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो इन प्रोडक्ट्स को अफोर्ड कर सकते हैं, मॉल से खरीद के पहन सकते हैं, ठीक है। हालांकि मैक्सिमम जनता बच्चे ऐसी नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें बच्चों, so there are few products, मान लीजिए सौ में से बीस लोग ऐसे होंगे जो मॉल के प्रोडक्ट्स पहन सकते हैं, but eighty people will be in the category जो कहीं ना कहीं इन प्रोडक्ट्स को अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर अफोर्ड भी कर सकते हैं तो उनको लगता है अननेसेसरली इतना महंगा दे रहे हैं, तीन हजार रुपए में शायद कुछ और अच्छा मिल सकता है, they could get even better deal in this particular price, right. So that is the reason कि बच्चे ये लोग बहुत ज्यादा मतलब पॉजिटिव नहीं हो जाते हैं मॉल को लेकर के। हाँ, मूवी देखने के लिए लोग जाते हैं, खेलने कूदने के लिए लोग जाते हैं, खाना, खाना खाने के लिए लोग जाते हैं कई बार, है ना, फूड कोर्ट्स के अंदर जो कंपैरेटिवली चीपर है, बट कपड़े वगैरह खरीदना again is a big question mark, ठीक है। तो बच्चे ये है हमारे शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस या फिर अपने मॉल्स। चलिए।
अब इसी के साथ आता हुआ हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे, यानी कहने का मतलब है हमारा आज का तोड़ू फोड़ू जवाब वाला क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का उत्तर देना है आपको कमेंट सेक्शन के ऊपर, यानी ऊपर ऊपर इन दी एयर। तो कमेंट सेक्शन के ऊपर आपको इसका उत्तर देना है। इस चैप्टर के पार्ट टू में हम क्या करेंगे, चलिए वो भी मैं आपको बता ही देता हूं। इस चैप्टर के पार्ट टू में मैं आपको पढ़ाऊंगा इसका बचा हुआ टॉपिक, प्लस जो आपके एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं उसको हम डिस्कस करेंगे, सो दैट वहां पे भी आप लैग ना करो, ठीक है। तो इस तरीके से हर चैप्टर का फ्लो चलेगा। फर्स्ट पार्ट में मैं आपको कुछ क्वेश्चन अपने साइड से, कुछ क्वेश्चंस ऑफ द डे तो आपको दोनों पार्ट्स में मिलेंगे और मेजर पार्ट ऑफ चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे। सेकेंड पार्ट को हमेशा हम रखेंगे जितना भी हमारा लेफ्ट ओवर चैप्टर है वो, प्लस हमारे जितने भी आपके बुक क्वेश्चंस है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसको डिस्कस कर सके, ठीक है। तो ये चैप्टर फ्लो होने वाला है थ्रू आउट द बैच बच्चों, मैं आपको अभी से बता दे रहा हूं, तो that you can make a point of it, ठीक है। गॉट इट बच्चा, जुनून पार्टी, ठीक है। जुनून बना है कि नहीं बना भाई? जुनून डाउन तो नहीं हो बच्चों लोग, जुनून डाउन नहीं होने का। देखो भाई जुनून डाउन होगा तो मजा नहीं, लाइफ नहीं आएगा भाई। तो मियाँ जुनून को करने का हाई, जोश को रखने का हाई, सुपर हाई, ठीक है भाई, तब भी मजा आएगा। देखो चलो अब बात करते हैं, देखो मोटा भाई बात करते हैं भैया क्वेश्चन ऑफ द डे की। क्वेश्चन ऑफ द डे बहुत सिंपल है, differentiate between weekly markets, neighborhood shops, <coughs> neighborhood shops and shopping malls. ठीक है, तो बच्चे ये आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है, ठीक है। इस क्वेश्चन को कहां सॉल्व करना है? आपके कमेंट सेक्शन के ऊपर, क्योंकि वो वो जगह है जहां पे आप अपने विचार यानी अपने थॉट्स व्यक्त कर सकते हो या फिर लिख सकते हो, ठीक है। तो फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर कर देना भाई कमेंट सेक्शन पे, और मैं आपसे जल्दी मिलूंगा, है कि नहीं? चलो, तो मजा आया कि नहीं आया भाई बता दो, क्योंकि फाइनली आज पार्ट वन का तुम समापन कर रहे हैं। पार्ट टू के साथ मैं आपके पास जल्दी आने वाला हूं, बहुत ही जल्दी आने वाला हूं, है ना। तो बच्चों बहुत सिंपल है बच्चा पार्टी, कहने का मतलब बहुत नॉर्मल है मेरा कि <clears throat> देखो आप लोग ऑलरेडी बहुत सारा कुछ पढ़ चुके हो, है ना। पहले भी हमने पढ़ा है, वन शॉट लेक्चर्स में पढ़ा है, बहुत सारी चीजें की है, लेकिन दोबारा से एक एक एफर्ट है, एक, एक तरीके से बच्चे एक इनिशिएशन है जिससे आपके टॉपिक्स को रिवाइज कराया जा सके, आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस को और बेटर कराया जा सके। तो ये छोटा सा एफर्ट है। और देखो कोई भी एफर्ट हम लोग जब करते हैं ना तो हम लोग को मजा कब आता है? जब हम लोग कोलैबोरेटेड एफर्ट्स करते हैं, मतलब मिल के काम करते हैं ना। आप स्कूल में जब खेलने जाते हो तो मिल के एज अ टीम खेलोगे तभी तो मैच जीत पाओगे। तो यहाँ पे भी हम लोग मिल के एज अ टीम खेलेंगे तभी तो मजा आएगा, है कि नहीं?
नॉर्मल है कि नहीं भैया? सिंपल सी बात है, है कि नहीं? तो बच्चे कितने बच्चे मेरी टीम में हो बता दो भाई फटाफट से, मेरी टीम में कौन कौन है यार, है ना? कुणाल सर की टीम में कौन कौन है फटाफट से बता दो। तो जो बच्चा मेरी टीम में ना प्लीज मेरे को आंसर में कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हम लोग मिलकर के एकदम मस्त टीम बनाएंगे, है ना, मस्त एकदम एग्जाम में भी बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आएंगे, ओपी लेवल के नंबर अपने रन एकदम सुपर आए होने वाले हैं, ठीक है बच्चा बड़ी। चलो तो इसी के साथ देखो क्या है। अच्छा तुम लोग के एज में ना अगर तुम डिमोटिवेटेड हो जाओ बच्चे तब तो मजा नहीं, लाइफ ही नहीं है यार। मोटिवेशन की तुमको इतनी जरूरत है ही नहीं। मैं रीजन बताऊं क्यों भैया। मोटिवेशन के लिए तुम्हारे पास क्रिकेट है, फुटबॉल है, डोरेमोन है, पोकेमोन है, <laughs> बहुत सारी चीजें हैं। Because I remember me being in class 7, मेरे को एक चीज से मतलब होता था भैया पढ़ाई करने के बाद मुझे खेलना तो फॉर श्योर है, ठीक है भैया, खेलूंगा नहीं तो मजा नहीं आएगा, क्रिकेट तो खेलना ही खेलना है। तो माई मोटिवेशन वाज that कि यार 5 बजे तक ना सब कुछ वाइंड अप कर देना है। And I will I tell you my schedule how it used to be. I मतलब in, in a, school used to get over by 2 PM, 1:45 PM में छुट्टी होती थी, तो घर आते आते सवा दो बज जाता था। सवा दो बजने के बाद जो है, अ, ऑब्वियसली बात है 2:30 हो जाता था, अ, लाइक लंच करते करते 2:30, 2:45, देन 2:45 से, and I was one guy who did not like to sleep even today, ठीक है, तो मुझे दोपहर में सोना अच्छा नहीं लगता, उस टाइम भी नहीं लगता था। 2:45 से 3 के बीच में इधर उधर भटके, यानी इधर घूमे उधर घूमे। देन उसके बाद 3 पी एम ऑनवर्ड्स पहला काम था होमवर्क निपटाओ, क्योंकि बहुत बड़ा हेडेक होता है वो, और इतना होमवर्क देते स्कूल वाले, इतना होमवर्क देते जिंदगी खराब हो जाता है भाई, एकदम ही फील आता है जिंदगी बर्बाद हो गया, ठीक है। तो 3:40, अ, मतलब वही 3 ओ क्लॉक के आसपास, 3 से 4 बजे तक, सवा चार तक जो है, मतलब ऐसा ही 4:30 तक तो वाइंड अप कर ही लेना है। होमवर्क वाइंड अप करते ही 5 बजे एवेंजर्स असेंबल, ठीक है, बैट विकेट लेकर के एवेंजर्स असेंबल, और फिक्स है यार। तो मतलब मेरा मोटिवेशन वही है कि 5 बजे ना बैट लेके सीधा नीचे उतर जाना है, या तो बैट लेके या फुटबॉल लेके, दो में से एक चीज, ठीक है। So these have been very close to my heart always. तो या बैट लेके उतर जाओ या तो फुटबॉल लेके उतर जाओ, दो में से एक चीज तो करनी ही करनी है, लेकिन 5 से पहले। और ये तब पॉसिबल हो पाएगा जब होमवर्क वाइंड अप हो जाए, क्योंकि आने के बाद होमवर्क करने का मन बहुत कम करता है, देखो, ठीक है। <laughs> तो ये फॉर श्योर था कि भैया 4:30 तक तो at, at, at all cost मतलब करना ही करना है। उसके बाद 5 बजे भाग जाना है, 5 से साढ़े छः, सात, एक डेढ़ घंटा दो घंटा खेलना है मस्त एकदम, वापस आना है। वापस आने के बाद थोड़ा सा टाइम लगता है, आधे घंटे अपने आप को एब्जॉर्ब करने में, ठीक है। उसके बाद मस्त 8 बजे से I use to do self studies, वो बहुत जरूरी है, ठीक है। सेल्फ स्टडी मतलब पढ़ लेना कि यार क्या पढ़ा है क्या, क्या नहीं पढ़ा है क्या, क्या चीज़ें बाकी है, है ना, तो उससे एक हेल्प मिलता है। तो और again I did not use to sleep at 9, I will be very honest with this. तो 8 से 9, साढ़े नौ, दस, साढ़े दस बजे तक सेल्फ स्टडी किया, थोड़ा टीवी भी देखा, उसके बाद सो गए, ठीक है। So this use to be the kind of schedule class 7 8 9, के अंदर, तो यही रहा है भाई। तो that use to be the biggest motivation for me. तो अपने लिए आपको जो अच्छा लगता है ना, जो आपको खुश रख सकता है, that is the best motivation for you, ठीक है। तो उस चीज को हमेशा से याद रखो बच्चों। चलो ठीक है, बहुत सारी बातें हो गई आपसे। वेल, सारी बातें अभी नहीं करूंगा, कुछ बातें मैं नेक्स्ट क्लास में करूंगा, ठीक है। तो आप मिलते हैं यार आपसे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक क्या करना है यार, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, खुश रहना यार, और पढ़ाई करते रहना पीडब्ल्यू के साथ, मजे करो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, stay tuned with PW। Bye bye बच्चा पार्टी, मुलाकात होगी आपसे in the next class. Take care.